क्वेश्चन नंबर 63 है अपने सामने, इसमें क्या दिया, a circle has point P Q R on a circle in such a way that angle Q, P Q R is 60 degree and angle Q R P is 80 degree. Calculate the angle subtended by an arc Q R at the centre. एक वृत्त पर बिंदु PQR है जो कि कोण PQR 60 डिग्री का बनाते हैं और Q, कोण QRP 80 डिग्री का बनाते हैं। केंद्र में चाप QR द्वारा बनाए गए कोण की गणना कीजिए। सबसे पहले बनाते हैं अपन डायग्राम। ये बन गया भाई ये सर्कल। अब सर्कल पे तीन पॉइंट ले लो, ये P, ये Q और ये R, तीन पॉइंट ले लिए, ठीक है। इनको जोड़ो, ये क्या बन गया, एक त्रिभुज बन गया, बन गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब, अब क्या बोल रहा है, P Q R, P Q R ये वाला एंगल कितना 60 डिग्री, QRP ये वाला एंगल 80 डिग्री। ये 60 प्लस 80 कितना हो गया 140, 140 हो गया तो ये एंगल कितना होगा 40 डिग्री। तीनों का सम कितना होना चाहिए 180 डिग्री। अब ये दोनों एंगल की अपन को ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है ज़रूरत? क्योंकि अपन से क्या पूछा, अपन से पूछा सेंटर पर बनने वाला एंगल। तो सेंटर पर एंगल कौन से आर्क के द्वारा, Q R, Q R द्वारा, Q R आर्क ये रहा। सेंटर कहाँ होगा, यहाँ कहीं सेंटर मान लेते हैं अपन, सेंटर होगा। तो ये एंगल कितना होगा, अगर ये एंगल 40 डिग्री है तो ये इसका डबल होगा, कितना 80 डिग्री। कौन से ऑप्शन में, बी ऑप्शन में। ये चीज़ समझ में आई ना, ये 40 क्यों आ गया। इन दोनों एंगल का सम कितना 140 डिग्री, ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है 180 डिग्री। तो ये 140 प्लस 40 80 हो जाएगा, 180 हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद क्या ये प्रॉपर्टी रहती है कि सेंटर पर बना हुआ कोण सरकमफेरेंस पे बने हुए कोण का क्या होता है, दुगना होता है, डबल होता है सरकमफेरेंस पे बने हुए एंगल से सेंटर पे बना हुआ एंगल। तो ये अगर 40 है तो ये कितना हो जाएगा 80 डिग्री, ठीक है। कौन सा option, B option correct answer.